हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रोशन और आप सबका स्वागत करता हूं मेरे नए YouTube channel power plant calculation में। तो आज जो मैं नया वीडियो लेके आया हूं वो बेस्ड है coal handling plant से। Coal handling plant में यूज होने वाला Conveyor Belt का स्पेसिफिकेशन आप बस उसमें दिए हुए number या code से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि हम अगले कुछ मिनटों में सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, ये जो number दिया हुआ है ये आपको किसी भी Conveyor Belt में आपको देखने को मिलेगा। तो इसकी मदद से हम उसका स्पेसिफिकेशन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये जो पहला पार्ट है वो है फोनिक्स। ये डिनोट करता है Conveyor Belt का मैन्युफैक्चरर नेम। यहाँ पे फोनिक्स है, इसकी जगह में आपको या तो एमआरएफ देखने को मिल सकता है, पेंटागन देखने को मिल सकता है, या फिर आपको श्रीराम भी देखने को मिल सकता है। चलिए दूसरा पार्ट है 900, जो कि डिनोट करता है बेल्ट की चौड़ाई, जो कि हो सकती है साढ़े छह सौ भी, नौ सौ, एक हजार या बारह सौ एम एम। अगला पार्ट है एन एन। एन एन डिनोट करेगा कि बेल्ट में जो प्लाई हमने यूज किया है वो कौन सी फैब्रिक की बनी हुई है। अगर एन एन दिया हुआ है तो वो डिनोट करेगा कि फैब्रिक नायलॉन नायलॉन की है। अगर ईपी दिया हुआ है तो वो डिनोट करेगा कि फैब्रिक पॉलिस्टर पॉलीमाइड की बनी हुई है। अगर पीपी दिया हुआ है तो वो डिनोट करेगा कि फैब्रिक पॉलिस्टर पॉलिस्टर की है। और अगर एनपी दिया हुआ है तो वो डिनोट करेगा कि फैब्रिक नायलॉन पॉलिस्टर की बनी हुई है। नेक्स्ट पार्ट 315 ऑब्लिक थ्री। यहां 315 डिनोट कर रहा है total tensile strength of the conveyor belt, और तीन जो डिनोट कर रहा है वो कर रहा है number of ply used in conveyor belt. ये 300 जो 15 है वो आपका टोटल टेंसाइल स्ट्रेंथ दिया हुआ है। तो चलिए जान लेते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ क्या है। अगर किसी बॉडी में आप स्ट्रेच या पुल कर रहे हैं तो ब्रेकिंग पॉइंट तक जाने से पहले जितना मैक्सिमम स्ट्रेस वो सह सकता है वो होगा आपका टेंसाइल स्ट्रेंथ। अगला पार्ट है फोर ऑब्लिक टू पॉइंट फाइव। ये डिनोट करेगा top and bottom cover of का थिकनेस। Conveyor Belt का टॉप कवर और बॉटम कवर का थिकनेस क्या है। फोर ये आपका टॉप कवर जो कि कैरिंग साइड है उसका थिकनेस, और 2.5 जो है वो डिनोट करेगा आपका बॉटम कवर जो कि नॉन कैरिंग साइड है Conveyor Belt की, उसकी थिकनेस।
लास्ट पार्ट जो है वो है H R T one. Last part जो है वो डिनोट करेगा Conveyor Belt का में जो यूज होने वाली रबर है वो किस ग्रेड की बनी हुई है। वो एफ आर की भी हो सकती है जिसका मतलब होगा फायर रेजिस्टेंस, एच आर की भी हो सकती है जिसका मतलब होगा हीट रेजिस्टेंस। यहां दिया हुआ है H R T one. H R जो हीट रेजिस्टेंस है वो तीन ग्रेड में होती है। एच आर टी वन जो कि 120 डिग्री सेल्सियस तक फ्यूल को हीट रेजिस्टेंस कर सकती है। एच आर टी टू जो होती है वो अप टू 150 डिग्री सेल्सियस तक रेजिस्ट कर सकती है हीट को, और एच आर टी थ्री जो होती है वो अप टू 180 डिग्री सेल्सियस तक हीट को रेजिस्ट कर सकती है। तो इस वीडियो देख के आप इजीली भी किसी भी Conveyor Belt का number या code देख के उसका स्पेसिफिकेशन पता कर सकते हैं। So thank you for watching my video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैं आप सबके लिए इस तरह की नई नई इंटरेस्टिंग और नई इंफॉर्मेटिव वीडियो ला सकूं। So please stay safe, stay healthy, good bye.